हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। रिसेंटली European Union के एक हाई रैंकिंग ऑफिशियल ने ये कहा कि Ukraine उस तरीके का मदद का उम्मीद ना करे जिस तरीके का मदद Israel को दिया जा रहा है वेस्टर्न कंट्रीज या US के द्वारा। ये स्टेटमेंट अपने आप में बहुत ही डिप्रेसिंग स्टेटमेंट है अगर आप इस चीज को ज़ेलेंस्की के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो। इसके अलावा भी Ukraine और रशिया के वॉर शुरू होने के पहले बहुत सारे ऐसे डिफेंस एक्सपर्ट्स का ये मानना था कि अगर ज़ेलेंस्की डायरेक्टली बात करते व्लादिमीर पुतिन के साथ तो पॉसिबिलिटी काफी हाई था कि इस वॉर को रोका जा सकता था। लेकिन कहीं ना कहीं ज़ेलेंस्की को ऐसा लग रहा था कि Ukraine को इतना मदद मिलेगा कि वो रशिया को हरा देगा। अब हमारे बीच जितने भी लोग होंगे जो जियोपॉलिटिकल न्यूज को काफी क्लोजली फॉलो करते हैं, उनको ये बात पता है कि रशिया आज भी इतना पावरफुल है कि वो डायरेक्टली यूएसए को चैलेंज कर सकता है और यूएसए कभी भी रशिया के साथ वॉर में जाना नहीं चाहेगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में Ukraine क्यों उम्मीद करता है कि उसे वेस्टर्न कंट्रीज उसी तरीके से Support करे जिस तरीके से Support Israel को किया जा रहा है, और क्यों European Union को ये बोलना पड़ा कि वो ज़ेलेंस्की के एक्सपेक्टेशन को फुलफिल नहीं कर सकते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब जैसा कि ऑलमोस्ट मैं अपने सभी वीडियोस में रिक्वेस्ट करता हूं कि जब भी हम जियोपॉलिटिकल न्यूज को देखें तो कभी भी इसमें हम रिलीजियस एंगल को ना डालें, बल्कि हम इस चीज को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रह के देखें और पढ़ें। बीते सैटरडे लगभग साढ़े तीन सौ से भी अधिक रॉकेट्स और मिसाइल्स दागे गए ईरान के द्वारा Israel के ऊपर, जिसके बारे में यह कहा गया कि ऑलमोस्ट 99% जो मिसाइल्स या रॉकेट्स थे उनको डिफ्यूज कर दिया गया और इसके पीछे बढ़ चढ़कर क्रेडिट दिया गया Israel के आयरन डोम को। लेकिन कुछ दिनों के बाद ही ये मालूम पड़ता है कि Saudi Arabia, UAE, Jordan, US और भी कुछ वेस्टर्न कंट्रीज जिसमें कि UK है, France है, इन सभी ने बढ़ चढ़कर Support किया Israel को अगेंस्ट ईरान। और ये जो अभी आप मैप देख रहे हैं ये 2021 के डेटा के हिसाब से है, जहां पे आप साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से मिडिल ईस्टर्न रीजन में US का मिलिट्री बेस है। तो ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि पूरा का पूरा जो मिडिल ईस्ट है वो यूएसए का दूसरा घर है, और ऑलमोस्ट जितने भी जो कंट्रीज, चाहे वो अरबिक नेशंस के हो चाहे वो मिडिल ईस्ट में हो, सभी के जो रिलेशन है वो यूएसए और Israel के साथ बेहद अच्छे हैं। और इस चीज का प्रमाण हम देख भी सकते हैं जब से Israel और ईरान के बीच में टेंशन बढ़ा है तब से। तो इस खास इंसिडेंट को देखने के बाद ज़ेलेंस्की ने रिक्वेस्ट किया कि उनको भी कुछ इसी टाइप का Support चाहिए जिस टाइप का Support Israel को दिया गया, जिसके रिस्पॉन्स में Josep Borrell ये कहते हैं कि Ukraine उस तरीके का Support का उम्मीद ना करे जिस तरीके का Support Israel को मिल रहा है वेस्टर्न कंट्रीज, यूएसए और मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के द्वारा। जब से हमास और Israel के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ और उसके बाद अब Israel और ईरान के बीच में जिस तरीके से टेंशन बढ़ा है, तो ये कहीं ना कहीं russia Ukraine war में व्लादिमीर पुतिन को मदद मिल रहा। पहले क्या था कि वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर Ukraine को Support कर रहे थे, लेकिन फिर भी Ukraine को इतना Support नहीं मिला जितना Support Israel को मिला। उसके पीछे के ना बहुत सारे वजह है। एक तो रशिया सच में इतना पावरफुल है कि शायद ही कोई ऐसा देश होगा जो डायरेक्टली चैलेंज करना चाहेगा रशिया को, और उसके पीछे का भी एक जो सबसे बड़ा वजह है वो है न्यूक्लियर वेपन। ऑलमोस्ट 2022 के फरवरी से रशिया Ukraine का वॉर शुरू होता है, तो वहां से भी लगभग 2023 तक बहुत सारे ऐसे वेस्टर्न कंट्रीज थे जो रशिया से नेचुरल गैस और ऑयल परचेस कर रहे थे। उसके बाद France बढ़ चढ़कर रशिया Ukraine वॉर को रोकने का अटेम्प्ट किया, लेकिन अगर आप वहीं France का स्टेटमेंट देखेंगे Israel और ईरान के कॉन्फ्लिक्ट में, तो France बढ़ चढ़कर Israel को Support कर रहा है। इसी चीज को Josep Borrell कहते हैं कि दो सिचुएशन को एक में हम कंपेयर करके नहीं देख सकते हैं, दोनों सिचुएशन का जो सर्कमस्टांसेस है वो कंप्लीटली अलग है। नो डाउट कि ऑलमोस्ट 99% जो वेपन्स या मिसाइल्स दागे गए ईरान के द्वारा उसको इंटरसेप्ट कर लिया गया, लेकिन उस इंटरसेप्ट का प्राइस इतना ज्यादा हो गया, कहने का मतलब है कि अपने आप को डिफेंड करने का प्राइस इतना ज्यादा हो गया कि अगर Israel बहुत दिनों तक वॉर में रहता है तो उसके देश का जो विद इन एटमॉस्फेयर है, यानी कि जो इंसानों का रहने के लिए जो वातावरण होता है वो काफी डिप्रेसिंग हो जाएगा, वो काफी टेंस्ड हो जाएगा। तो जिसके वजह से वहां के जो कॉमन सिविलियंस हैं उनको कहीं ना कहीं मेंटली बहुत सफर करना पड़ेगा, और उसके बाद वॉर लड़ने से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उस वॉर डैमेज से रिकवर करना। अगर आप इस मैप को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अगर ईरान को किसी भी तरीके से Israel के ऊपर अटैक करना है तो कहीं ना कहीं Saudi Arabia, UAE, Iraq, Syria, Lebanon, इन सब देशों को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इनका एयर स्पेस यूज करना पड़ेगा ईरान को। अगर ईरान ऐसा नहीं करता है तो चांसेस काफी हाई है कि जो सिविलियन प्लेन्स है वो कहीं रॉकेट से हिट ना हो जाए, जिसके कारण क्या होगा कि जो पूरा मोमेंटम है वो अगेंस्ट ईरान हो जाएगा। तो जब भी ईरान सऊदी अरेबिया या यूएई, लेबनान, सीरिया को इन्फॉर्म करेगा पॉसिबल अटैक के बारे में, तो हम कह सकते हैं कि definitely Saudi Arabia, UAE, Lebanon, Syria ये सब फिर इन्फॉर्म करेंगे US को, और फिर US इन्फॉर्म करेगा Israel को। तो कहने का मतलब है कि जो पॉसिबल अटैक होने वाला रहेगा वो पहले से ही पता रहेगा Israel को और उसके अलाइज को, कहने का मतलब है कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज को। तो उस सर्कमस्टांसेस में ईरान के द्वारा जो रॉकेट्स दागे जाएंगे उसको डिफ्यूज करने का जो चांसेस है वो काफी बढ़ जाएगा। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि Israel का डिफेंस सिस्टम सच में काफी दमदार है और Israel बढ़ चढ़कर अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करता है, और ऐसे मल्टीपल रिपोर्ट्स है जहां पे ये हमें मालूम पड़ता है कि Israel बढ़ चढ़कर सऊदी अरेबिया या यूएई को अपने डिफेंस टेक्नोलॉजीज देता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों Israel और ईरान के टेंशन में सऊदी अरेबिया या यूएई बढ़ चढ़कर Israel को Support कर रहा है। नो डाउट जब Ukraine और रशिया के बीच में वॉर शुरू हुआ था तब बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर Support कर रहे थे, लेकिन फिर भी लिमिटेड तरीके से Support कर रहे थे। और एक पॉइंट पे ऐसा लग रहा था कि कहीं नेटो इस वॉर में इन्वॉल्व ना हो जाए, ऐसा मीडिया में परसेप्शंस क्रिएट किए गए थे। लेकिन रियलिटी ये है कि नेटो रशिया को कभी भी अपसेट करना नहीं चाहेगा, क्योंकि रशिया एज एन कंट्री काफी स्ट्रांग है और उससे भी बड़ी बात कि ये न्यूक्लियर कैपेबल देश है। उसके बाद ही पाकिस्तान से ये उम्मीद था कि हो सके पाकिस्तान ईरान को सपोर्ट करे या पैलेस्टीन का जो कॉज है उसको सपोर्ट करे, क्योंकि पाकिस्तान Israel को एज एन कंट्री रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है और सिर्फ पूरे मुस्लिम कंट्रीज में सिर्फ पाकिस्तान के पास ही न्यूक्लियर वेपन है। लेकिन जब से Israel और ईरान के बीच में टेंशन शुरू हुआ तब से पाकिस्तान जो Israel को एज एन कंट्री नहीं मानता है वो Israel को सपोर्ट कर रहा है। उसके पीछे का एक जो सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि आईएमएफ का लोन, और आईएमएफ का लोन बगैर US के अप्रूवल के पाकिस्तान को नहीं मिल सकता है, और अगर US अप्रूवल दे रहा है तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान को वही करना पड़ेगा जो US चाहता है। तो अगर इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद हम कंक्लूड करें तो हमें एक चीज समझ में आता है, एक तो अपना देश का फॉरेन रिलेशंस को कंप्लीट तरीके से इंडिपेंडेंट रखें और दुनिया में जो घटना घट रहा है उन सब चीज़ों को हम बहुत ही डीप तरीके से उसका एनालिसिस करें और देखें कि किस तरीके से देश अपने फायदे के हिसाब से एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। इस बीच ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि भारत एज एन कंट्री हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब पैसे खर्च करने पड़ेंगे। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारा डिफेंस बहुत हद तक हमारे कंट्रोल में रहेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.